हेलो, गुड मॉर्निंग दो, दोस्तों। देखिए, हमारे पिछले टर्न पे जल अवशोषण की बातचीत चल रही थी। आज हम बात करते हैं उसकी क्रियाविधि की। ये जड़ का अनुप्रस्थ काट मृदा के साथ में दिखाया गया। ये वाला रूट हेयर, रूट हेयर जो होता है, इसकी बाहरी सतह जो है, आउटरमोस्ट कवरिंग जो है, वो पेक्टिन की बनी होती है। दरअसल जल अवशोषण में मूल का अग्रभाग, मूल का अग्रभाग जो है वो सक्रिय रूप से भाग लेता है, एंटीरियर पार्ट। इसमें आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, सबसे शीर्ष भाग जो होता है, इस तरीके से यदि हम इसका डायग्राम बनाएं तो सबसे शीर्षस्थ भाग जो होता है, यहाँ पर एक कैप के जैसी, टोपी जैसी संरचना पाई जाती है, जिसे हम रूट कैप कहते हैं। ये वाला भाग ना तो जल अवशोषण करता है ना खनिज अवशोषण करता है। इसके पीछे का भाग ये वाला, इस वाले भाग में कोशिकाएं सक्रिय रूप से विभाजित होती हैं। ये विभज्योतकी क्षेत्र होता है, इसको कोशिका विभाजन क्षेत्र, कोशिका विभाजन क्षेत्र की संज्ञा दी जाती है, जहां पे कोशिकाएं सक्रिय रूप से विभाजित होकर मूल की वृद्धि के लिए उत्तरदायी होती। तो आपका ये वाला क्षेत्र कोशिका विभाजन क्षेत्र, ये भी जल अवशोषण में कोई भूमिका नहीं निभाता। फिर हमारे पास नेक्स्ट आता है कोशिका दीर्घीकरण क्षेत्र। इस भाग में कोशिकाएं अपनी लंबाई में वृद्धि करती हैं और आकार, मतलब आकार बढ़ जाता है। ये वाला भाग भी जल अवशोषण में भाग नहीं लेता, नाम दिया जाता है दीर्घीकरण क्षेत्र। सब इससे ऊपर का भाग जो होता है, ये कोशिका परिपक्व हो जाती है, इस क्षेत्र में कोशिका परिपक्व हो जाती है, इसको हम नाम देते हैं कोशिका परिपक्वन क्षेत्र। दीर्घीकरण और परिपक्वन क्षेत्र में ये वाला भाग जो होता है, इसे नाम दिया जाता है मूलरोम क्षेत्र। तो मूलरोम क्षेत्र जो है वो जल अवशोषण के लिए उत्तरदायी माना जाता है। तो ध्यान दीजिए, रखिएगा, पादप में मूल का एक लिमिटेड भाग, एक सीमित क्षेत्र जल अवशोषण में भूमिका निभाता है, जहां पर रोम पाए जाते हैं। अब मूल रोम की बात करें हम, तो मूल रोम एक बेलनाकार संरचना होती है और एक कोशिका का की अतिवृद्धि है, जिसकी कोशिका भित्ति शुद्ध रूप से सेल्यूलोज की बनी होती है और इसका बाहरी स्तर जो होता है वो पेक्टिन से निर्मित होता है। थोड़ी देर पहले हमारी बातचीत चली थी कि पेक्टिन जल का अधिशोषण करने की क्षमता रखता है, इसकी अधिशोषण क्षमता सर्वाधिक होती है एगार एगार के बाद। तो हमारे पास क्या आता है, ये मृदा से सबसे पहले जल अधिशोषित करता है। यहां आकर आपका एक क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है कि प्रारंभिक जल अवशोषण होता है, याद रखिएगा अंतःचूषण द्वारा। अब इसके बाद मूल का, मूल रोम का जो जल विभव होता है वो होता है जनरली माइनस फोर।
और मृदा विलयन जो होता है ये वाला, इसका जल विभव होता है माइनस वन। तो अधिक से कम की ओर जल गति गति करेगा तो यहाँ से जो है जल इसके अंदर प्रवेश कर जाता है, मूल कोशिकाओं में प्रवेश कर जाता है मूल रोम की सहायता से। अब दो पथ हमने डिस्कस किए थे, यदि मृत मार्ग भाग लेता है, अंतरावकाश, कोशिका भित्तियाँ, ये यदि जल परिवहन में भाग लेती हैं तो एपोप्लास्टिक मार्ग, और रिक्तिकाएँ और झिल्लियाँ इन्वॉल्व हों तो सिम्प्लास्टिक मार्ग। अब इसकी सहायता से ये जल जो है यहाँ कोशिकाओं से गति करते हुए और पैसेज सेल से होकर अंततः किसमें चला जाता है, जाइलम की, प्रोटोजाइलम की गुहाओं में चला जाता है। यदि मृत मार्ग के थ्रू जाता है तो इस तरीके से गति करेगा और फाइनली ये जो है इस मार्ग के सहायता से, कौन सा, पैसेज सेल की सहायता से, सिम्प्लास्टिक मार्ग की सहायता से प्रोटोजाइलम में प्रवेश कर जाता है। तो ये एक सिंपल सा प्रक्रम है जल अवशोषण का। अब इस प्रक्रम में दो प्रक्रियाएँ भाग लेती हैं। नंबर एक, निष्क्रिय जल अवशोषण और सक्रिय जल अवशोषण। देखिए दोनों प्रकार के जल अवशोषण में ये दोनों शब्द जो हैं, निष्क्रिय और जल, सक्रिय जल अवशोषण, क्रैमर के द्वारा प्रतिपादित किए गए थे। क्रैमर के अनुसार केवल चार प्रतिशत जल जो है वो सक्रिय रूप से अवशोषित होता है और छियानवे प्रतिशत जल जो है वो निष्क्रिय प्रक्रम के द्वारा अवशोषित होता है। तो सर्वाधिक जल निष्क्रिय जल अवशोषण द्वारा अवशोषित होता है। अब सक्रिय निष्क्रिय शब्द क्यों काम में लिया आपने? सिंपल सी बात है, यदि प्रक्रिया में ऊर्जा खर्च होती है तो उसे हम सक्रिय जल अवशोषण कहते हैं, और यदि ऐसा नहीं होता, आई I mean mean, उपापचयी क्रिया का, ऊर्जा का उपभोग ना हो, तो ऐसा जल अवशोषण निष्क्रिय जल अवशोषण कहलाता है। सबसे पहले हम सक्रिय जल अवशोषण की बात करें। यह सामान्यतः कम वाष्पोत्सर्जन या वाष्पोत्सर्जन नहीं हो रहा है उस दशा में पाया जाता है। सांद्रता प्रवणता के विरुद्ध होता है, इसलिए अप हिल अवशोषण होता है, मूवमेंट होती है, ठीक है। डाउन हिल का मतलब तो होता है ऊपर से नीचे आना, मतलब लुढ़कन, तो मैंने बताया था उस तरीके से बॉल वाला पॉइंट। और अप हिल का मतलब धक्का देना, ऊपर चढ़ाना। तो अप हिल सांद्रता प्रवणता के विरुद्ध, कोशिकाओं में जल की सांद्रता उच्च है फिर भी जल अंदर लाया जा रहा है, तो सिंपल सी बात है ऊर्जा खर्च होगी। तो इस ये उपापचयी ऊर्जा खर्च होने के फलस्वरूप होता है। कुल वाष्पोत्सर्जन का चार प्रतिशत भाग, सॉरी, कुछ कुल जल अवशोषण का चार प्रतिशत भाग बनाता है, सांद्रता प्रवणता के विरुद्ध पाया जाता है और वाष्पोत्सर्जन अनुपस्थित होने की दशाओं में उपस्थित होता है, जैसे कि रात्रि के समय।
रात्रि के समय इस तरीके का जल अवशोषण देखा जा सकता है। अब आता है निष्क्रिय जल अवशोषण। सर्वाधिक मात्रा में लगभग छियानवे प्रतिशत जल, कुल अवशोषित जल का छियानवे प्रतिशत भाग निष्क्रिय जल अवशोषण द्वारा अवशोषित किया जाता है। इस प्रक्रम में वाष्पोत्सर्जन कर्षण द्वारा उत्पन्न चूषण बल प्रयुक्त होता है। देखिए दिन के समय में क्या होता है, थोड़ा सा मैं इस डायग्राम को ऊपर कर देता हूं। ये आपके पास है जाइलम, इस तरीके से जाइलम हो गया, कंटिन्यूअस कर दिया हमने इसको। इधर आपके पास है ये चैनल और ये पत्ती, इस पत्ती के थ्रू ये जाइलम यहां पर कंटिन्यूअस है, ये लीजिएगा। अब अगला देखिएगा, ये रंध्र है यहां पर, ये रंध्र और ये मीजोफिल कोशिकाएं, ठीक है। दिन के समय में क्या होता है, इस मीजोफिल कोशिका से जल का त्याग होता है वाष्पोत्सर्जन के फलस्वरूप। इससे क्या होगा, इस कोशिका का जल विभव घट जाएगा, तो ये पास वाली कोशिका से जल लेगी, ये अपने पास वाली से लेगी और ये वाली जाइलम से लेगी सतत रूप से। भाई एक कोशिका का जल विभव कम हुआ तो पास वाली का ज्यादा था, जल अधिक से कम की तरफ आ जाएगा। इस तरीके से टोटल जल संचालन मतलब जल स्तंभ जो है वो इधर खींचेगा। यदि ये वाला अणु इस कोशिका में प्रवेश करेगा तो संपूर्ण पे क्या होगा, एक खिंचाव बल लगेगा और इस खिंचाव बल के कारण यहाँ पे एक चूषण बल आरोपित हो जाएगा, जैसे अपन मोटर के जो ना इनपुट लगाते हैं मोटर में उस तरीके से, और पानी जो है वो क्या करेगा, इस कोशिका में प्रवेश कर जाएगा। तो ये वाष्पोत्सर्जन जनित चूषण बल के कारण अवशोषित होता है, इसमें उपापचयी ऊर्जा का उपयोग नहीं होता। ये कुल जल अवशोषण का छियानवे प्रतिशत भाग बनाता है, सर्वाधिक मात्रा में होता है, वाष्पोत्सर्जन की दशाओं में देखा जाता है। ये हुआ हमारे पास जल अवशोषण का प्रक्रम, बात पूरी होती है यहां आकर। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास, जल अवशोषण को प्रभावित करने वाले कारक। कौन-कौन से कारक हैं जो जल अवशोषण को प्रभावित कर सकते हैं? तो ध्यान दीजिएगा, हमने बात की कि जड़ का केवल अग्रभाग जल अवशोषण करता है, उसमें भी मूल रोम क्षेत्र जल अवशोषण करता है, अतः मूल में एक सीमित क्षेत्र के द्वारा जल अवशोषण में सक्रिय भूमिका निभाई जाती है और वो होता है मूल रोम क्षेत्र। इसके संदर्भ में एक क्वेश्चन आता है आपके पास कि न्यूली सीडलिंग मतलब नवोद्भिदों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करने पर उनकी मृत्यु हो जाती है, क्यों?
तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, बड़ा सिंपल सा आंसर है कि आप जब किसी नवोद्भिद को जमीन से निकालते हैं तो मूल रोम काफी जो है क्या होते हैं, मतलब है ना डेलिकेट होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, मतलब काफी मृदु होते हैं। जैसे ही हम नवोद्भिद को जमीन से निकालते हैं तो ये टूट जाते हैं, मिट्टी के घर्षण के कारण टूट जाते हैं, और नई जगह पे आरोपित करते हैं तो कुछ वहां पर टूट जाते हैं। इस तरीके से मूल रोम की क्षति हो जाती है और मूल रोम क्षति होने पर जल अवशोषण बाधित हो जाता है और नवोद्भिद की मृत्यु हो जाती है, क्योंकि सामान्य सतह जल अवशोषण नहीं करती मूल की, मूल रोम ही करता है। तो मूल रोम के नष्ट होने से नए स्थानांतरित किए गए नवोद्भिद की मृत्यु हो जाती है। तो हमारी बात चल रही थी मूल रोम क्षेत्र की। ये वाला जो क्षेत्र होता है मूल रोम क्षेत्र, ये मूल का जल अवशोषण क्षेत्र जो होता है उसको 20% तक बढ़ा देता है। इसकी सहायता से जल अवशोषण सतह बढ़ जाती है। इसकी बाह्य सतह पर पैक्टिन का आवरण पाया जाता है और प्राथमिक कोशिका भित्ति इसका लक्षण होता है, जो कि पूर्णतया पारगम्य होती है। प्रारंभ में पैक्टिन मृदा से जल का अधिशोषण कर लेता है, इसलिए इस क्षेत्र में जल की अधिकता और अंदर की तरफ जल की कमी होती है, इसलिए अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जल मूल रोम कोशिकाओं में प्रवेश कर जाता है। एक प्रारंभिक पद। अब मूल रोम कोशिका में जल के प्रवेश के पश्चात ये आगे दो पथों के द्वारा, सिम्प्लास्टिक और एपोप्लास्टिक पथ द्वारा गति करता है और अंततः अंतश्चर्म की पथ कोशिका पर पहुंचता है, पैसेज सेल तक पहुंचता है। यहां कैस्पेरियन पट्टिकाएं होती हैं, इसलिए इस पथ कोशिका से होकर ये जाइलम में चला जाता है। कंप्लीट हो गया। अब यहां से यहां तक जल का संचालन जो है वो तो हो गया पथों के द्वारा, पर इसमें दो बल कार्य करते हैं। यदि कोशिका अपनी उपापचयी ऊर्जा खर्च करके इस जल को यहां से यहां तक पहुंचाती है, आई I mean mean, मृदा से जल को ग्रहण करके जाइलम तक पहुंचाती है, तो इसे सक्रिय जल अवशोषण की संज्ञा दी जाती है, जो कुल जल अवशोषण का चार प्रतिशत भाग बनाता है। यह प्रक्रम उपापचयी ऊर्जा के उपभोग के संपर्क सम, से होता है, इसलिए इसे सक्रिय जल अवशोषण कहा जाता है। और ये केवल उन दशाओं में होता है जब पादप को जल की आवश्यकता कम होती है। ये प्रक्रियाएं कब होती हैं? जब वाष्पोत्सर्जन रुका होता है। तो दिन के समय में आपको सक्रिय जल अवशोषण देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दिन के समय वाष्पोत्सर्जन जारी रहता है। तो वाष्पोत्सर्जन सामान्यतः रात्रि के अंदर देखा, सॉरी, बंद हो जाता है और उस समय आप सक्रिय जल अवशोषण देख सकते हैं। वाष्पोत्सर्जन रात्रि में बंद होगा तो आप दिन, मतलब उसको क्या है, सक्रिय जल अवशोषण को आसानी से प्रेक्षित कर सकते हैं।
अधिकांशतया छियानवे प्रतिशत जल निष्क्रिय विधि द्वारा संपन्न होता है, इसमें किसी ऊर्जा का उपभोग नहीं होता। वाष्पोत्सर्जन के कारण जल स्तंभ पर एक ऊपर की तरफ खिंचाव बल लगता है, इसलिए जड़ों में एक चूषण बल आरोपित हो जाता है, सक्शन प्रेशर, जिसके कारण मृदा का जल थोक प्रवाह के द्वारा, मतलब बड़ी तेजी से इसके अंदर चला जाता है, बल्क ट्रांसपोर्टेशन होता है और इसके अंदर एंटर कर जाता है। यहां पर भी मार्ग का काम तो मूल रोम ही करें। तो ये हो गया हमारे पास निष्क्रिय जल अवशोषण। अब मैं बात कर रहा था प्रभावित करने वाले कारक। तो दोस्तों सक्रिय जल अवशोषण को प्रभावित करने वाले कारकों के अंदर तो आप किसकी बात करोगे, जो उपापचयी क्रियाओं को प्रभावित करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे पहले नंबर पे आपके पास आता है ताप, ठीक है, दूसरे नंबर पे आता है मृदा जल, तीसरे नंबर पे आता है आपके पास विलेय की सांद्रता, ठीक है। ये सारी चीजें जो है वो वाष्पो सॉरी जल अवशोषण को प्रभावित कर सकती हैं। तो हम सक्रिय निष्क्रिय को नहीं एक साथ बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट आता है आपके पास ताप। देखिए टेम्परेचर बढ़ेगा, उपापचयी क्रियाएं बढ़ेंगी, सक्रिय जल अवशोषण बढ़ जाएगा क्योंकि उपापचयी क्रियाओं के लिए ऊर्जा उपलब्ध होगी, तो सक्रिय जल अवशोषण बढ़ जाता है। इसके अलावा ताप जो है वो दो अलग कार्य भी करता है। तो तापमान बढ़ाने पर जल अवशोषण की दर बढ़ जाती है। उसका रीजन जरा सा सुनिए क्या है। ताप नंबर एक क्या करेगा, ताप बढ़ेगा तो जल की श्यानता कम हो जाती है, मतलब जल की श्यानता कम होती है, जिससे क्या होगा, जल ज्यादा पतला होगा, आसानी से मूव कर सकता है। दूसरी कंडीशन, इस श्यानता से ही यहां पे आप है ना दूसरा पॉइंट लगा सकते हो, आपने टेम्परेचर बढ़ाया, जल के अणुओं की गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी, मुक्त ऊर्जा बढ़ जाएगी, मूल रोम कोशिकाओं में प्रवेश कर जाएंगे। दूसरे नंबर पे तापमान कोशिका झिल्ली जो होती है, कोशिका झिल्लियों की पारगम्यता बढ़ा देता है, झिल्लियों की पारगम्यता बढ़ा देता है। आप लोग सब जानते हो कि जो कोशिका झिल्ली होती है वो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के अनुसार लिपिड से बनी होती है, और यदि टेम्परेचर बढ़ाया तो लिक्विडिटी बढ़ेगी, तरलता बढ़ेगी, और तरलता बढ़ेगी तो जल आसानी से प्रवेश कर जाएगा। ठीक है, उपापचयी क्रियाएं बढ़ाता है, उपलब्ध ऊर्जा की मात्रा बढ़ाएगा। तो तीसरे नंबर पे है उपापचय, उपापचयी दर बढ़ा देता है, जिससे एटीपी ज्यादा उपलब्ध होंगे। और चौथा, निष्क्रिय पे क्या प्रभाव पड़ेगा? वाष्पोत्सर्जन की दर बढ़ेगी, तो वाष्पोत्सर्जन की दर बढ़ेगी तो ये खिंचाव बल बढ़ेगा, खिंचाव बल बढ़ेगा तो यहाँ चूषण बल बढ़ जाएगा, जल अंदर प्रवेश कर जाएगा। तो तापमान बढ़ाने के साथ साथ जल अवशोषण की दर में वृद्धि होती। पहला पॉइंट कंप्लीट होता है। इसके बाद दूसरे नंबर पे हमारे पास आता है ताप के बाद मृदा जल। दूसरे नंबर पे आता है मृदा जल। देखिए, आपने टेम्परेचर बढ़ाया, अच्छी बात है, और आपने जो है ना बाकी के सारे अच्छे खा, खासे मतलब है ना जो अनुकूलन थे वो उपलब्ध करवा दिए, पर मृदा में जल नहीं है तो क्या खाक बढ़ेगा? इसलिए याद रखिएगा, मृदा जल की मात्रा बढ़ाने पर पहले वाष्पो सॉरी जल अवशोषण की दर बढ़ती है, परंतु बाद में धीरे धीरे घटने लग जाती है। क्यों? मृदा जलाक्रांत होने लगती है, और जलाक्रांत मृदा में जड़ों की उपापचयी प्रक्रियाएं जो है वो प्रभावित होती हैं और उससे जल अवशोषण की दर घट जाती है। तो मृदा जल बढ़ाने पर जल अवशोषण की दर बढ़ती है एक निश्चित सीमा तक, पर बाद में घटने लग जाती है। इसके एवज में हम तीसरे नंबर पे ले देते हैं मृदा वायु। इन दोनों को एक साथ डिस्कस करिएगा। देखिए, इस स्पेस में ये जल है, यदि आप इस जल की मात्रा बढ़ा देते हो तो वायु नहीं होगी, और वायु नहीं होगी तो जड़ की कोशिकाओं को श्वसन के लिए ऑक्सीजन उपलब्ध नहीं होगी और उनकी उपापचयी प्रक्रम डिस्टर्ब हो जाएगा, बाधित हो जाएगा और वो धीरे-धीरे मरने लग जाएंगी, जल अवशोषण नहीं होगा। लेकिन दूसरा पद देखिएगा, आपने यदि वायु की मात्रा बढ़ा दी तो इस स्पेस में वायु रहेगी, जल नहीं होगा, तो जल अवशोषण कौन करेगा? इसलिए ये दोनों सम होने चाहिए, मतलब एक बैलेंस में होने चाहिए, संतुलन में होने चाहिए। मृदा जल की मात्रा बढ़ने पर मृदा वायु की मात्रा घटती है और जड़ की कोशिकाओं का श्वसन प्रभावित होने से जल अवशोषण प्रभावित होता है। जल की मात्रा बढ़ने पर वायु घट गई और वायु की मात्रा बढ़ने पर जल की मात्रा घट जाती है, कोशिकाओं को जल अवेलेबल नहीं होता तो अवशोषण की दर घट जाती है। इसलिए ये दोनों प्रोपोर्शनेट होने चाहिए, एक दूसरे के संतुलन में होने चाहिए। कंप्लीट हुआ। यदि जल ज्यादा है तो मृदा जलाक्रांत शरीर क्रियात्मक शुष्क हो जाएगी, और वायु ज्यादा है तो मृदा भौतिक शुष्क हो जाएगी। ठीक है, तो ये दोनों शुष्कता उत्पन्न करते हैं, ये फिजियोलॉजिकल ड्राइनेस और ये फिजिकल ड्राइनेस। और लास्ट पॉइंट आता है हमारे पास, मृदा विलयन की सांद्रता। मृदा विलयन की सांद्रता।
दोस्तों ध्यान देना बात पर, मृदा विलयन, मृदा में उपस्थित जल जो है उसमें आप जानते हो कि खनिज घुलित अवस्था में होते हैं, और खनिज घुलित अवस्था में जितने ज्यादा होंगे वैसे वैसे टोनोसिटी प्रभावित हो जाती है, और यदि टोनोसिटी प्रभावित हो गई तो अंतः परासरण की बजाय बाह्य परासरण भी हो सकता है। इसलिए याद रखिएगा, मृदा विलयन की सांद्रता बढ़ने पर जल अवशोषण की दर में कमी आएगी। भाई बड़ा सिंपल सा है, मैं अभी आपको एक बात कह के गया था, सामान्य दिशाओं में इसका जल विभव माइनस चार और इसका जल, मृदा विलयन का जल विभव माइनस वन है। यदि आपने इसमें विलेय की सांद्रता बढ़ाई तो धीरे धीरे ये भी चार हो गया, दोनों तरफ जल बराबर है। अब बताइए कोई नेट एक्सचेंज होगा क्या? नहीं। और यदि इसकी बाय the way पांच चली गई तो इसका जल बाहर आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। तो क्या हो जाएगा? बहिःपरासरण, जीवद्रव्य कुंचन के कारण जड़ों की डेथ और फाइनली प्लांट की डेथ। ये वाला था मृदा विलयन। इसीलिए मैंने आपको एक क्वेश्चन भी बताया था इसके अंदर कि यदि किसी पौधे को अत्यधिक मात्रा में खाद दे दिया जाए तो उसकी डेथ हो जाती है, क्योंकि मृदा विलयन हाइपरटोनिक हो जाता है और हाइपरटोनिक सॉल्यूशन की वजह से जड़ों का क्या हो जाएगा, मतलब ना निर्जलीकरण, और उनकी डेथ हो जाती है, पादप की फाइनली डेथ हो जाती है। तो ये था हमारे पास जल अवशोषण और उसको प्रभावित करने वाले कारक। एक बार AIPMT में क्वेश्चन पूछा गया था कि यदि हम घास के लोन में अधिक मात्रा में खाद दे देते हैं, तत्पश्चात उसे अधिक मात्रा में जल दे देते हैं, तो घास भूरे रंग की हो जाती है। क्यों? आपके पास सामने है रीजन। आपने पहले खाद ज्यादा दे दिया, उसके बाद पानी भी ज्यादा दे दिया, तो हाइपरटोनिक वातावरण हो गया, और हाइपरटोनिक वातावरण होने से जड़ें डेथ होने, डेड होने लग गई और धीरे धीरे घास सूखने लग गई। बात खत्म। ये था हमारे पास प्रभावित करने वाले कारक। कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट देखिएगा, आप इसमें एक लाइन और याद रख सकते हैं, वे सभी कारक जो वाष्पोत्सर्जन की दर को प्रभावित करते हैं, जल अवशोषण की दर को भी प्रभावित करें। देखिए हालांकि यहाँ पे डिस्कस नहीं किया जाता, वाष्पोत्सर्जन में करेंगे, पर वायु वेग बढ़ता है तो वाष्पोत्सर्जन की दर बढ़ती, और वायु वेग बढ़ा तो वाष्पोत्सर्जन की दर बढ़ी तो जल ऊपर तेजी से जाएगा, इधर चूषण बल ज्यादा लगेगा, जल अवशोषण की दर अपने आप रैपिडली बढ़ गई, मतलब तेजी से हो गई, तेजी से बढ़ गई। तो याद रखिएगा, वाष्पोत्सर्जन को प्रभावित करने वाले कारक जल अवशोषण की दर को भी प्रभावित करते हैं, क्योंकि अधिकांशतया जल अवशोषण निष्क्रिय रूप से वाष्पोत्सर्जन के प्रभाव में होता है। कंप्लीट हो गई हमारी बात। अब चलते हैं हम नेक्स्ट। जल अवशोषण के बाद रसारोहण।
Ascent of sap. पहली बात तो इसको सैप क्यों बोला, जल ले जा रहे हैं हम तो। तो दोस्तों एक बात याद रखना, रिक्तिकाओं में जो द्रव होता है उसे सैप कहा जाता है, रस कहा जाता है, कोशिका रस के नाम से जाना जाता है। उसमें शुद्ध जल कभी नहीं होता, उसके अंदर आपको क्या मिलेगा, जल प्लस उसमें घुलित पदार्थ जिसमें आयंस वगैरह उपस्थित होते हैं, इसलिए इसको सैप वर्ड दिया जाता है, रसारोहण, रस का आरोहण। झंडारोहण होता है ना, उसमें झंडे को ऊपर चढ़ाया जाता है, वैसे इस यहाँ पे रस को ऊपर चढ़ाया जाता है, रसारोहण। देखिए हमने प्रारंभिक तौर पे एक बात की थी L D T, long distance translocation. तो जल का लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसलोकेशन होता है। मैंने शुरू शुरू में एक बात कही थी आपको कि सिकोया सेमी परवेरेंस लगभग 400 मीटर, ए, सॉरी, 400 फीट ऊंचा, ऊंचा पादप होता है। ये शुरू से ही वैज्ञानिकों के लिए कौतूहल का विषय रहा है कि जल ऊपर कैसे चढ़ता है। आपको यदि घर पे 2 फीट भी जल ऊपर चढ़ाना हो तो आपको मोटर लगानी पड़ती है, जबकि जड़ों के अंदर जो है, ए, सॉरी, पादपों में जो है, ये जड़ों से लेकर और तने के शिखर तक जल ऊपर चढ़ता है। ये किस वजह से संपन्न होता है? मैंने आपको कहा था कि 400 फीट तो हम लोग एक, अ, केवल बाहर की लंबाई देख रहे हैं, जड़ें जमीन में कितनी गहरी है, वहां से जो अग्रभाग जल अवशोषित करता है वो जो है तने तक पहुंचने में भी कुछ फुट की डिस्टेंस तय करता है। तो लगभग 400 से 500, 500 से भी ज्यादा हो सकता है, 500 से भी ज्यादा फुट ऊंचाई तक जल ऊपर कैसे चढ़ता है? 130 मीटर के आसपास मानते हैं हम लोग इसको, मीटर की बात करें तो। तो ये जल कैसे चढ़ेगा? लॉन्ग डिस्टेंस हो गया ना। तो सबसे ज्यादा जो लंबी दूरी का परिवहन होता है वो जल और खनिजों का होता है। सबसे पहली बात लॉन्ग डिस्टेंस है। दूसरी बात, ये नदी के प्रवाह की तरह से होता है। जैसे नदी के प्रवाह में, नदी के बीच में कोई भी पदार्थ आ जाता है तो उसी के साथ बहता हुआ चला जाता है, उसी तरीके से जल प्रवाह होता है, उसी के साथ खनिजों का भी प्रवाह हो जाता है। और वे पदार्थ जो जाइलम में घुलित अवस्था में उपस्थित हैं उस जल के साथ तने के शीर्ष तक पहुंच जाते हैं। तो थोक प्रवाह होता है एक तरह से, ये देखा जाए तो बल्क होता है। अब पादप में जल, अ, मतलब है ना, वाष्पोत्सर्जन के दौरान जल हानि बड़ी तेजी से होती है।
उस दरमियान यदि ये प्रक्रम विसरण के द्वारा होता तो विसरण में प्रति सेकंड कुछ म्यू एम दूरी तय होती है, कुछ म्यू एम दूरी। तब तक तो क्या होता है, जब तक जड़ों के द्वारा अवशोषित जल तने के शिखर तक पहुंचता, तब तक तो लंका जल चुकी होती भाई, सारे पादप पत्तियां नीचे गिर चुकी होती, सूख जाता पादप, क्योंकि वो तो धीरे धीरे ऊपर चढ़ता। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, जल अवशोषण के पश्चात जल का जो संचालन होता है वो थोड़ा तीव्र गति से होता है, और जड़ों के द्वारा अवशोषित जल तने तक पहुंचता है, एक लंबी दूरी तय करता है, इसलिए इसको लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्टेशन की संज्ञा दी जाती है। ये सामान्यतया मृत कोशिकाओं या कंपोनेंट्स के द्वारा होता है ताकि कोई अवरोध ना हो और तेजी से इसकी गति हो सके। तो इसमें ध्यान दीजिएगा, लगभग डेढ़ मीटर एक घंटे में जल ऊपर चढ़ जाता है, नियर अबाउट ये एक जो है डाटा है। शॉर्ट डिस्टेंस वाला जो होता है वो विसरण के द्वारा होता है और काफी धीमी गति से होता है। तो इस प्रक्रम में मोस्टली जल व खनिज का प्रवाह देखा जाता है। इसके अलावा भोजन का प्रवाह भी होता है, उसकी बात हम बाद में करेंगे, पहले हम जल प्रवाह की बात कर लेते हैं। परिभाषा इसकी आप क्या दोगे रसारोहण की? जड़ों द्वारा अवशोषित जल व खनिजों को पत्तियों तक पहुंचाने की प्रक्रिया रसारोहण कहलाती है। और इसके बारे में बहुत सारे सिद्धांत हैं, आपको याद नहीं करने, पर मैं थोड़ा सा बताऊंगा। ये इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी कोई दादागिरी है भाई, मैं ये कह रहा हूं कि थोड़ा सा व्यू आपको रखना। देखिए, इसके लिए दो प्रकार के सिद्धांत दिए गए थे, एक थे भौतिक सिद्धांत और एक थे जैविक सिद्धांत। पहले आता है जैविक सिद्धांत, मतलब वाइटल थ्योरीज। पुराने जमाने में साइंटिस्ट की एक व्यू रहा करता था कि जीवों में जो प्रक्रियाएं होती हैं वो उनको हम बाहर संपन्न नहीं कर सकते। तो कुछ हद तक सही भी है, जैसे आप लोग बायोमोलिक्यूल्स का निर्माण लैब में नहीं कर सकते, ब्लड लैब में नहीं बना सकते, एंजाइम लैब में नहीं बना सकते, ठीक है। तो उसी तरीके लैब में बनाने के लिए आपको माइक्रोब की जरूरत पड़ेगी यदि बनाने हैं तो, मतलब जीवों की जरूरत पड़ेगी, आप जीव के बिना उनका निर्माण नहीं कर सकते। तो वोलर एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये कहा, सॉरी बर्जीलियस, उन्होंने एक बात कही कि यूरिया का निर्माण शरीर में ही हो सकता है, बाहर नहीं किया जा सकता। तो वोलर ने लैब में बना दिया, जो कि स्टूडेंट था किसका, बर्जीलियस का, और गुरुजी को बर्दाश्त नहीं हुआ, हार्ट अटैक हुआ, निकल लिए, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सी बात है जी कि कुछ पुरानी जो थ्योरीज थी कि जीवों में कुछ ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं जिन्हें बाहर संपन्न नहीं किया जा सकता, ये जैविक सिद्धांत का आधार था। इस प्रक्रम में सबसे पहली जो थ्योरी थी वो दी गई थी, एक साइंटिस्ट थे गॉडलेविस्की, इन्होंने एक सिद्धांत दिया, relay pump theory. Relay pump theory, इसका मतलब है कि जड़ की कोशिकाएं एक रिले पंप की तरह व्यवहार करती हैं जिसके कारण जल ऊपर चढ़ता है। लेकिन बाद में उन कोशिकाओं को स्ट्रासबर्गर ने पिक्रिक अम्ल से मार डाला और देखा अभी भी जल ऊपर चढ़ रहा है। इसका मतलब जीवित कोशिकाओं का कोई रोल नहीं। रिले पंप थ्योरी। जैविक सिद्धांत की प्रतिपालना, प्रतिपादन तो किया था वेस्टरमेयर ने, फाउंडर था तो था वेस्टरमेयर, पर पहला सिद्धांत गोडलेविस्की ने दिया था, रिले पंप थ्योरी। इसके बाद father of Indian plant physiology sir JC Bose, Jagdish Chandra Bose, उन्होंने एक बात बताई थी कि कॉर्टेक्स की आंतरिक कोशिकाओं में स्पंदन होता है, उससे जल ऊपर चढ़ता है, उसको पल्सेशन थ्योरी नाम दिया था, पर वो मान्य नहीं हुआ। वो भी पिक्रिक अम्ल से उन कोशिकाओं को मारने के बाद देखा कि जल अभी भी संचालित हो रहा है, इसलिए उस सिद्धांत को भी ज्यादा तवज्जो नहीं मिल पाई। इसके बाद हमारे पास तीसरा सिद्धांत आया, रूट प्रेशर थ्योरी। इसको आपको याद रखना होगा क्योंकि एनसीईआरटी इसको मानती है, रूट प्रेशर थ्योरी। देखिए अभी अभी हमारी बात हुई थी कि ये आपके पास रूट है, इस रूट में ये रूट हेयर है और ये तना है, इस तने में ये जाइलम स्तंभ है। मैं ऐसे सीधा ही बना देता हूँ, इस जाइलम को ऐसे गोल गोल करेंगे फिर बाद में काम नहीं आएगा। ये आपके पास जाइलम स्तंभ है इस तरीके से, और इस जाइलम के अंदर जल भरा हुआ है, ये लीजिए। अब ये रूट हेयर मृदा से जल का अधिशोषण कर, अवशोषण करता है और अवशोषण करके ऊर्जा खर्च करके इसने जल अवशोषण किया सक्रिय जल अवशोषण के द्वारा, और इस जल को इसने इस जाइलम के अंदर ठूंस दिया। इससे क्या होगा, इस जाइ, इस जाइलम में सतत रूप से जल का प्रवेश हो रहा है, तो इस जल स्तंभ पर ऊपर की तरफ और एक दाब लगेगा, इस दाब को नाम दिया मूल दाब। तो मूल दाब सक्रिय जल अवशोषण के फलस्वरूप उत्पन्न होता है। जड़ की कोशिकाएं सक्रिय जल अवशोषण द्वारा जल का अवशोषण करती हैं और उसे बलपूर्वक जाइलम के अंदर भेज देती हैं। इससे जाइलम के जल स्तंभ पर एक मतलब ना दाब लगता है, ऊपर धकेलने के लिए एक दाब लगता है, इस दाब को मूल दाब कहा जाता है। इस मूल दाब के कारण जल ऊपर चढ़ता है, यह माना गया।
अब इस मूल दाब को आप आसानी से प्रेक्षित कर सकते हैं दिन के समय में, मतलब दिन का मतलब दोपहर का नहीं है, अर्ली मॉर्निंग, प्रातःकाल में आप किसी पौधे को, नरम तने वाले पौधे को लो और उसको आधार से थोड़ा ऊंचाई से काट दो, तो काटने पर वहां पर यदि इस तने को यहां पे काट दिया जाए तो यहां जल की एक बूंद निकल आएगी। इस तरीके से ये जल की एक बूंद निकल आती है। इस बूंद के बनने का कारण धनात्मक मूल दाब होता है, क्योंकि जड़ की कोशिकाएं जल अवशोषण कर रही हैं और इन्होंने इस जल को जाइलम में ठूसा, जाइलम इसको ऊपर धकेलेगा, जाइलम में ये जल स्तंभ ऊपर की तरफ धकेला जाएगा, नीचे से जल का प्रवेश होगा तो, तो यहाँ पे एक पानी की बूंद बाहर निकल आती है। ये धनात्मक मूल दाब के फलस्वरूप संपन्न होता है। इसका मतलब जल मूल दाब के द्वारा ऊपर चढ़ता है। ये थ्योरी प्रिस्टले के द्वारा दी गई थी। एक साइंटिस्ट थे प्रिस्टले, उनके अनुसार जल और खनिज लवणों का तने के शीर्ष की ओर प्रवाह धनात्मक मूल दाब के कारण होता है। अब अगली पॉइंट, हमने अभी अभी कहा कि सक्रिय जल अवशोषण तो केवल चार प्रतिशत होता है। जब वाष्पोत्सर्जन की दर उच्च होती है तो मूल दाब अनुपस्थित होता है और सबसे ज्यादा जल की आवश्यकता उसी समय होती है, उस समय मूल दाब गायब हो जाता है। अरे भाई, जब तुम्हें जरूरत हो, तुम्हें कुछ डाउट पूछने हो और हम लोग गायब हो जाएं तो आपका कार्य पूरा सिद्ध हो जाएगा क्या? कतई नहीं। तो वैसे जब वाष्पोत्सर्जन सबसे ज्यादा वाष्पोत्सर्जन के समय जल की आवश्यकता होती है रसारोहण की, पहुंचाने की, उस टाइम पे वो गायब हो जाता है मूल दाब। तो मूल दाब इसके लिए उचित नहीं माना जाता। अब मूल दाब के संदर्भ में कुछ बातें ध्यान दीजिएगा। नंबर एक, मूल दाब कम वाष्पोत्सर्जन की दशाओं में पाया जाता है, नंबर एक। इसलिए मूल दाब को अर्ली मॉर्निंग कंसीडर किया जा सकता है, सुबह अर्ली मॉर्निंग इसे देखा जा सकता है। तीसरी कंडीशन, मूल दाब के द्वारा अधिकतम चार फीट पानी ऊपर चढ़ाया जा सकता है, इसके बाद चार सौ फीट कैसे जाएगा। और लास्ट, जिम्नोस्पर्म जो सबसे लंबे पादप होते हैं उनमें मूलदाब पाया ही नहीं जाता। और पांचवा सबसे एक अच्छा पॉइंट है आपके पास कि जब वाष्पोत्सर्जन की दर उच्चतम होती है तब मूलदाब ऋणात्मक होता है, नेगेटिव होता है, उस समय पानी को ऊपर कौन चढ़ाएगा, ठीक है। इसलिए इस सिद्धांत को नहीं माना जाता, मूलदाब सिद्धांत को नहीं माना जाता। कंप्लीट हो गया, ये था रूट प्रेशर थ्योरी। अब इसके बाद अगला पॉइंट आता है हमारे पास, वाष्पोत्सर्जन सॉरी रसारोहण का सबसे मान्य सिद्धांत कौन सा है, उसकी बात कर लेते हैं। तो इसके लिए आपके पास आता है वाष्पोत्सर्जन, वाष्पोत्सर्जन कर्षण सिद्धांत। देखो सबसे पहली बात, इसको वाष्पोत्सर्जन कर्षण सिद्धांत, इस सिद्धांत के अनुसार दो, पहले हम दो बलों की बात करते हैं। आप लोग जानते हो कि समान अणुओं के बीच होने वा, पाया जाने वाला आकर्षण बल जो है, इसको आप ससंजन बल कहते हैं, और दो असमान अणुओं के बीच पाए जाने वाला बल, इसको आसंजक बल कहते हैं, आसंजक बल कहा जाता है। तो थोड़ा सा मेरी बात पे ध्यान दीजिएगा। जल, जल के अणु तीव्र ससंजन बल के कारण एक दूसरे से बंधित होते हैं, और ये ससंजन बल इतना पावरफुल होता है कि यदि आप 400 वायुमंडलीय दाब इस पे आरोपित करो तब ये टूटेंगे, तब ये जाके अलग होते हैं। और सामान्य दशाओं में वातावरण में इतना दाब उत्पन्न नहीं होता। ठीक है, तो जल के अणु तीव्र ससंजन बल के कारण एक दूसरे से बंधे रहते हैं और सतत बने रहते हैं। इस प्रक्रम को आप आसानी से समझ सकते हो कि आप पानी से भरी बाल्टी लो को उसमें एक पाइप डुबोकर और उस पाइप को नीचे करके मुंह से खींच के छोड़ दो, पूरी बाल्टी का पानी बाहर निकल जाता है। किसके कारण? एक अणु दूसरे अणु से जुड़ा हुआ है तो चैन बन जाती है, वो इधर से निकल रहा है तो इधर से पानी ऊपर चढ़ता रहेगा। होता है ऐसा? करते भी हम प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं। तीव्र ससंजन बल पाया जाता है। इसके साथ साथ जल के अणु जाइलम की वाहिका जो होती है, वाहिका और वाहिनी का, उनकी दीवार के साथ आसंजन बल भी रखता है। ये दोनों बल मिलकर जल स्तंभ को सतत बनाए रखते हैं। इन दोनों की वजह से जल स्तंभ सतत बना रहता है। अब बात पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। आपके पास ये पादप हो गया, ये पत्ती हो गई, और ये पत्ती की मध्य सिरा, और ये जाइलम हो गया इस तरीके से। अभी हम इसकी थोड़ी देर पहले भी बात कर रहे थे, वो बिल्कुल यहाँ पर भी अप्लाई हो जाएगी। ये जाइलम हो गया। देखिए दिन के समय में, और यहाँ पे है रंध्र, और ये है मीजोफिल कोशिका।
दिन के समय में जब वाष्पोत्सर्जन होगा, सूर्य का प्रकाश निकलेगा, रंध्र खुलेंगे और तापमान बढ़ेगा, तो इन कोशिकाओं से जल हानि होती है वाष्प के रूप में, और ये वाष्प बाहर निकल जाती है वाष्पोत्सर्जन के फलस्वरूप। ये हो गया वाष्पोत्सर्जन, ठीक है। जैसे ही जल बाहर निकलेगा, इस मीजोफिल कोशिका का वाटर पोटेंशियल बोल दो, डीपीडी बोल दो, डिस्टर्ब होगा, तो ये अपने पास वाली कोशिका से जल को ग्रहण करेगा, ठीक है। और ये पास वाली कोशिका, इस जाइलम में जल के अणु एक दूसरे से इस तरीके से जुड़े हुए हैं, सतत रूप से ऐसे जुड़े हुए हैं, तो ये इस जल अणु को अपने अंदर लेगी, तो इस पूरी चैन पर एक खिंचाव बल लगेगा, और इस खिंचाव बल के कारण जो है जल का स्तंभ पूरा का पूरा ऊपर खींचेगा, और खींचने के कारण क्या होगा, जल स्तंभ ऊपर उड़ जाएगा। इस जल स्तंभ को टूटने कौन नहीं दे रहा, ये ससंजन और आसंजन बल। इसके कारण क्या होगा, पूरा का पूरा ये जो, अ, सिस्टम है लिफ्ट हो जाएगा, ऊपर उड़ जाएगा। ये रसारोहण का एक सिंपल सा साधन। तो वाष्पोत्सर्जन कर्षण सिद्धांत, इस सिद्धांत के अनुसार जल के अणु तीव्र आसंजन और ससंजन बल द्वारा एक दूसरे से बंधित होते हैं। इसके साथ साथ इसके कारण जल स्तंभ सतत बना रहता है। दिन के समय में मीजोफिल कोशिकाओं से वाष्पोत्सर्जन के कारण जल हानि होती है, जिसके कारण इनका, इनकी जल मांग बढ़ जाती है, डिमांड बढ़ जाती है। ये पास की कोशिकाओं से जल ग्रहण करती हैं और पास की कोशिकाएं जाइलम के जल स्तंभ से जल ग्रहण करती हैं। इसके फलस्वरूप संपूर्ण सिस्टम पर एक खिंचाव बल आरोपित होता है, जिसके फलस्वरूप जो है पूरा जल स्तंभ ऊपर की तरफ उड़ जाता है। जल स्तंभ की सततता आसंजन और ससंजन बल के कारण बनी रहती है। ये रसारोहण, वाष्पोत्सर्जन कर्षण सिद्धांत। और इसी की वजह से हमने मूल अवशोषण में बात की थी कि मूल में एक चूषण बल लगता है, इससे जल इसके अंदर प्रवेश कर जाता है, मृदा का जल भी इसमें प्रवेश करता रहता है, तो अवशोषण भी हो जाता है और रसारोहण भी हो जाता है। इस सिद्धांत को जो है माना जाता है। यह सिद्धांत डिक्सन व जोली द्वारा दिया गया था, डिक्सन व जोली द्वारा दिया गया। ये बात हुई हमारी कंप्लीट। अब इसके अगेंस्ट भी कुछ ऑब्जेक्शंस आए थे कि जब पादप हिलता है, जब पादप हिलता है तो इसमें वायु के बुलबुले उत्पन्न हो जाते हैं, जिससे जल स्तंभ असतत हो जाता है। अब आप जानते हो खूब सारी वाहिकाएं वाहिनिकाएं इस तरीके से एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होती हैं, तो यदि यहाँ बब्बल उत्पन्न भी हो गया, एग्जाम्पल के तौर पे ये आपके पास खूब सारी वाहिकाएं, यहाँ पे बुलबुला बन भी गया, तो सेप्टा भी तो होते हैं ना इस तरीके से, तो ये वाला मार्ग ऐसे होके ऐसे होके ऐसे हो जाएगा, कंटिन्यूअस बाईपास हो जाएगा। और धनात्मक मूल दाब के कारण रात्रि के समय ये बुलबुला हट जाता है, ये वायु अंतरावकाशों में विस्तृत हो जाती है और जल स्तंभ सतत हो जाता है। तो दोस्तों एक बात और याद रखिएगा, मूल दाब जो होता है ना, जल स्तंभ को सतत बनाए रखने का काम कर रखता, करता है। जब रात्रि के समय वाष्पोत्सर्जन बंद हो जाता है तो सक्रिय जल अवशोषण होने लगता है, उसके कारण मूल दाब उत्पन्न होता है और ये मूल दाब जल स्तंभ को ऊपर की तरफ धकेलता है तो बुलबुले की वायु जो होती है वो अंतरावकाशों में विस्तृत हो जाती है और ये जल स्तंभ सतत हो जाता है। तो मूल दाब इसकी सततता को भी बनाए रखता है। ये था हमारे पास रसारोहण। बात पूरी होती है रसारोहण की। अब हम अगले चैप्टर पे आते हैं, वाष्पोत्सर्जन। वाष्पोत्सर्जन, ट्रांसपिरेशन, वाष्पोत्सर्जन। देखो नाम से पता चल रहा है, वाष्प उत्सर्जन। अब ये नाम मैंने दो टुकड़ों में क्यों तोड़ा, थोड़ा सा बात पे ध्यान दीजिएगा। ये वाला पद सदैव जैविक होता है, जैविक पद है, इसलिए परिभाषा में ये पॉइंट बहुत काम का रहता है। एक आपके पास पद आता है वाष्पीकरण, उत्सर्जन जैसा कोई शब्द नहीं है, भौतिक प्रक्रम है, जबकि वाष्पोत्सर्जन जैविक प्रक्रम, जल वाष्प में बदलता है, भौतिक प्रक्रम है, उत्सर्जन जैविक प्रक्रम है, इसलिए वाष्पोत्सर्जन कैसा प्रक्रम है, जैव भौतिक प्रक्रम। इसलिए वाष्पोत्सर्जन को जैव भौतिक नाम से पता चल रहा है, ये भौतिक है, ये जैव है, तो वाष्पोत्सर्जन एक जैव भौतिक प्रक्रम होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट, रंध्रों का खुलना जो है वो रासायनिक प्रक्रम में आता है और वाष्पोत्सर्जन एक जैव भौतिक प्रक्रम। अब थोड़ी सी बात पे ध्यान दीजिएगा। पादप के वायवीय भागों द्वारा जल का वाष्प के रूप में उत्सर्जन वाष्पोत्सर्जन कहलाता है।
इसके साथ दूसरे नंबर पर हमने वर्ड बोला पादप के वायवीय भागों द्वारा जल का वाष्प के रूप में उत्सर्जन वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। तो थोड़ा सा पॉइंट में फर्क है। वायवीय भाग, यहां पर अकेली पत्तियां कतई भाग नहीं लेंगी। जड़ें आप ये कहो कि वाष्पोत्सर्जन नहीं करती तो आप गलत हैं, क्योंकि वायवीय जड़ों से भी जल का वाष्प के रूप में उत्सर्जन हो सकता है। बरगद में लटकती हुई जड़ें वाष्पोत्सर्जन कर सकती हैं। तो वायवीय भाग, संपूर्ण वायवीय भाग वाष्पोत्सर्जन में इन्वॉल्व होता है। ठीक है, अब वाष्पोत्सर्जन जो है उसके प्रकार कैसे हैं, तो हमारा परिभाषा आ गई, पादप के वायवीय भागों द्वारा जल का वाष्प के रूप में उत्सर्जन या निष्कासन वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। ये तीन प्रकार का होता है। तो वाष्पोत्सर्जन के प्रकार, सबसे पहला हमारे पास है cuticular, cuticular transpiration. Cuticular transpiration में हिंदी में बोलेंगे आप इसको उपत्वचीय वाष्पोत्सर्जन। ये कुल वाष्पोत्सर्जन का 10% भाग बनाता है, कुल वाष्पोत्सर्जन का 10% भाग बनाता है। याद करिए हमने एनाटॉमी में पढ़ा था कि पत्ती और तरुण तने पर क्यूटिकल पाई जाती है। क्यूटिकल वसीय अम्लों के एनहाइड्राइड की बनी हुई निर्जीव परत होती है, जल और वायु दोनों के लिए अपारगम्य होती है, परंतु ये सतत नहीं होती, जैसे दरारें पाई जाती हैं इस तरीके से, उन दरारों से जल हानि वाष्प के रूप में हो जाती है। ये कुल वाष्पोत्सर्जन का केवल 10% भाग बनाती है, परंतु मरुद्भिदीय पादपों में 50% भाग जो है वाष्पोत्सर्जन का वो क्यूटिकुलर वाष्पोत्सर्जन होता है। बट इन जीरोफाइट्स, जीरोफाइट्स ये कितना होता है? अप टू 50%। इसका मतलब ये नहीं है कि मरुद्भिदीय पादपों में वाष्पोत्सर्जन ज्यादा होता है, सामान्य पादपों की तुलना में कम होता है। भाई एक समोद्भिद पादप, मीजोफाइट पादप एक दिन में 100 लीटर पानी का वाष्पोत्सर्जन करता है, सपोज करो, तो उसमें से 10 लीटर क्यूटिकल की सहायता से और 90 लीटर रंध्रों की सहायता से उड़ता है। लेकिन तो 10% हो गया क्यूटिकुलर। अब जीरोफाइट की बात करो, जीरोफाइट एक दिन में 1 लीटर पानी का वाष्पोत्सर्जन करता है, तो उसमें से आधा लीटर क्यूटिकल से और आधा रंध्रों से जाता है। तो वाष्पोत्सर्जन तो कम है, लेकिन क्यूटिकल का इन्वॉल्वमेंट ज्यादा है, क्योंकि रंध्र धंसे हुए होते हैं, संख्या में कम होते हैं या लगभग नगण्य होते हैं, तो वाष्पोत्सर्जन किससे होगा? क्यूटिकल से होगा। तो जीरोफाइट्स में अप टू 50% जल हानि क्यूटिकल द्वारा होती।
ठीक है, अब अगला पॉइंट क्वेश्चन पूछा मैंने आपको कि जलोद्भिद पादपों में क्यूटिकुलर वाष्पोत्सर्जन की मतलब का प्रतिशत होगा, तो आंसर क्या आएगा? जीरो। पहली बात, जल में स्थित पादप मतलब डूबे हुए वाष्पोत्सर्जन नहीं करते। दूसरी बात, जलीय पादपों में क्यूटिकल ही नहीं पाई जाती। तो कौन सा परसेंटेज की बात कर रहे हो आप? बात खत्म। ठीक, अब नेक्स्ट देखिएगा, दूसरा लेंटिकुलर, लेंटिकुलर ट्रांसपिरेशन, हिंदी में बोलते हैं इसको वात रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन। ये वातरंध्रों के द्वारा संपन्न होता है और आपको ध्यान होगा वातरंध्र जो होते हैं वो पुराने तनों पर पाए जाते हैं, जब द्वितीयक वृद्धि होती है तब। वातरंध्र ना तो पत्तियों पर पाए जाते हैं, ठीक है, पत्तियों पे कभी नहीं पाए जाते, इसलिए वातरंध्रों की उपस्थिति हमेशा काष्ठीय, पुराने काष्ठीय तनों पर देखी जाती है। वातरंध्र अत्यंत क्लिष्ट मतलब कठिन संरचनाएं होती हैं जिनसे जल हानि जो है वो नगण्य होती है और ये वाष्पोत्सर्जन का कुल वाष्पोत्सर्जन का 0.1% भाग बनाता है, तो नगण्य है। आपको क्वेश्चन पूछा जाता है वातरंध्र प्रमुखतया भाग लेते हैं, पहला देता है वात विनिमय, दूसरा देता है वाष्पोत्सर्जन, तीसरा देता है दोनों, तो आपका आंसर क्या आएगा? केवल वात विनिमय। वाष्पोत्सर्जन में उनका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, 0.1% वो तो अपने आप ही हो जाता है। ठीक है, तो याद रखना ये पुराने तनों में इसके द्वारा होता है। अब आपको एक क्वेश्चन बनता है, पर बाद में बात करेंगे इसके बाद तीसरे प्रकार का रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन, रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन इंग्लिश में बोला जाता है स्टोमेटल ट्रांसपिरेशन। ये कुल वाष्पोत्सर्जन का 90% भाग बनाता है। सर्वाधिक जल हानि इसी के द्वारा होती है, सर्वाधिक जल हानि इसी प्रक्रम के द्वारा होती है। टोटल वाष्पोत्सर्जन का 90% भाग बनाता है। रंध्र तरुण तने पत्ती की सतह पर पाए जाते हैं। गैसियस एक्सचेंज के दौरान वाष्पोत्सर्जन हो जाता है और इस प्रक्रम द्वारा, इन संरचनाओं द्वारा जल को पादप को अधिकतम जल हानि होती, पादप को अधिकतम जल हानि होती। अब मेरा एक क्वेश्चन पेंडिंग चल रहा था, आपको क्वेश्चन पूछा जाता है लकड़ी का एक पुराना गट्टा है, उसमें वाष्पोत्सर्जन का प्रक्रम होगा, लकड़ी लकड़ी के पुराने गट्टे से जल हानि होती है। पहला बोलेगा क्यूटिकल द्वारा, क्यूटिकुलर वाष्पोत्सर्जन द्वारा, दूसरा लेंटिकुलर वाष्पोत्सर्जन द्वारा, तीसरा स्टोमेटल वाष्पोत्सर्जन द्वारा, चौथा इनमें से कोई नहीं। आंसर क्या आएगा? चौथा आंसर आएगा। क्यों? हमने कहा पुराने तनों के द्वारा वाष्पोत्सर्जन लेंटिकल्स द्वारा होता है। पुराने तने पर छाल पाई जाती है, छाल में वातरंध्र होते हैं, उससे जल हानि होती है। पर लकड़ी का पुराना गट्टा है, उसमें से छाल उतर चुकी है, तो केवल हार्टवुड है आपके पास, उस हार्टवुड से जल हानि हो रही है तो वाष्पीकरण से हो रही है, और वाष्पीकरण वाष्पोत्सर्जन नहीं है, वो क्या है? भौतिक प्रक्रम। कपड़े धो के सुखा देते हो तो वाष्पोत्सर्जन थोड़ी हो रहा है, कपड़े धो के सुखाते हैं तो उसमें से जो पानी उड़ रहा है वाष्पीकरण है, भौतिक प्रक्रम है, वाष्पोत्सर्जन नहीं है वो, उत्सर्जन। बोला ना मैंने आपको, जैविक प्रक्रम। तो ये था हमारे पास वाष्पोत्सर्जन के प्रकार। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है अगला, रंध्र की संरचना। रंध्रीय संरचना, जो सर्वाधिक जल हानि करेगा उसी की बात कर लेते हैं। क्यूटिकल की संरचना हमने एनाटॉमी में देखी थी, हालाँकि देखने को तो इसको भी देखा था, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली कंडीशन, रंध्र जो है वो सामान्यतः पत्ती की सतह पर पाए जाते हैं। रंध्र पत्ती की सतह पर पाए जाने वाले छोटे छिद्रनुमा संरचनाएँ होती। इन छिद्रों को दो विशेष प्रकार की कोशिकाओं के द्वारा घेरा जाता है, जिन्हें रक्षक कोशिकाएँ कहा जाता है। ये हो गई आपके पास रक्षक कोशिका। ये कोशिकाएँ द्विबीजपत्रियों में किडनी शेप होती हैं, सेम के बीज के जैसी बोल दो, किडनी के जैसी बोल दो, तो किडनी शेप होती है, रेनीफॉर्म भी बोलते हैं इंग्लिश में इन्हें। रक्षक कोशिकाएँ जो हैं अधिच, अन्य अधिचर्म कोशिकाओं से भिन्न होती हैं। नंबर एक, इनकी आकृति अलग होती है। नंबर दो, इनके पास हरित लवक पाया जाता है, जबकि सामान्य अधिचर्म कोशिकाओं में हरित लवक अनुपस्थित होता है।
केंद्रक सुविकसित होता है, ठीक है। इसके साथ साथ इनकी भित्ति जो है ये अंतःस्पर्श रेखीय भित्ति है। अंतःस्पर्श रेखीय भित्ति मोटी और अप्रत्यास्थ होती है या कम प्रत्यास्थ होती है, और बाह्य स्पर्श रेखीय भित्ति जो है वो अधिक प्रत्यास्थ होती है। तो ये वाली जो भाग होता है ये मोटा, कम प्रत्यास्थ, कम लचीली, और बाहर वाली पतली और जो है ज्यादा लचीली होती है। याद रखिएगा, रंध्रों के खुलने और बंद होने में ये गुण सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको याद रखना है। रंध्रीय भित्ति मतलब या रक्षक कोशिकाओं की भित्ति का असमान होना इसकी गतिशीलता के अंदर महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ये हो गया हमारे पास इसकी रक्षक कोशिकाएं, पहली बात। इसके बाद अगला पॉइंट, ये ग्रेमिनी कुल के अंदर डंबल आकृति की होती है, जैसा मैंने आपको एनाटॉमी में भी बताया था। केवल पोएसी फैमिली के अंदर, घास फैमिली के अंदर इनकी आकृति जो है वो डंबल आकृति होती है, सभी में नहीं होती, सभी एक बीजपत्रियों में डंबल आकृति नहीं होती। अंतःस्पर्श रेखीय भित्ति मोटी और कम प्रत्यास्थ, बाह्य स्पर्श रेखीय भित्ति ये वाली पतली व अधिक प्रत्यास्थ, खूब सारी वैक्यूल्स पाई जाती हैं, वैक्यूल हाईली वैक्यूलेटेड होती है, ठीक है, इस तरीके से। और इनके पास क्लोरोप्लास्ट की उपस्थिति देखी जाती है, क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद इनको घेरने वाली जो कोशिकाएं होती हैं वो भी अधिचर्म कोशिकाओं से थोड़ी सी अलग प्रकार की होती हैं। इन कोशिकाओं को सहायक कोशिकाएं कहा जाता है। रक्षक कोशिकाओं को घेरने वाली मृदुतकी कोशिकाएं सहायक कोशिकाएं कहलाती हैं। तो ये हो गया हमारे पास एक रंध्रीय उपकरण, इसे नाम दिया जाता है स्टोमेटल अपरेटस, रंध्रीय उपकरण। ये हो गई सहायक कोशिकाएं। इसके अलावा इन रक्षक कोशिकाओं में सेल्यूलोज के जो तंतु होते हैं, जिन्हें माइक्रो फिब्रिल्स बोला जाता है, उनका अरीय विन्यास पाया जाता है, इस तरीके का विन्यास पाया जाता है। और AIPMT में ये क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ है, याद रखना आपको। ये इनका विन्यास अरीय होता है, मतलब रेडियली अरेंज्ड होते हैं, इस तरीके से अरेंजमेंट पाया जाता है इनका। ये भी रंध्रीय गति में महत्वपूर्ण होते हैं, ये इनके खुलने और बंद होने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
तो नेक्स्ट पॉइंट था हमारे पास, मतलब रक, रक्षक को, सॉरी, रंध्र की संरचना के बारे में बात करें। रंध्र अधिचर्म पर पाए जाने वाली विशेष प्रकार की छिद्रित संरचनाएं हैं। प्रत्येक रंध्र दो रक्षक कोशिकाओं द्वारा घिरा रहता है। पोएसी फैमिली को छोड़कर बाकी सभी कुलों में रंध्र को घेरने वाली कोशिकाएं किडनी आकृति की रेनीफॉर्म वृत्ताकार होती हैं। इन कोशिकाओं की अंतःस्पर्श रेखीय भित्ति मोटी कम प्रत्यास्थ होती है, जबकि बाह्य स्पर्श रेखीय भित्तियां पतली व अधिक प्रत्यास्थ होती हैं। ये प्रक्रम इनके खुलने और बंद होने में महत्वपूर्ण होता है। अन्य अधिचर्म कोशिकाओं की तुलना में रक्षक कोशिकाएं विशिष्ट होती हैं क्योंकि इनके पास हरित लवक पाया जाता है। इसके अतिरिक्त इनमें सभी प्रकार के कोशिकांग उपस्थित होते हैं, हरित लवक की उपस्थिति पाई जाती है और अत्य मतलब हाईली वैक्यूलेटेड मतलब रिक्तिकाएं अधिक संख्या में होती हैं। इसी के साथ साथ इनके पास ग्लाइऑक्सीसोम की अधिकता होती है, ग्लाइऑक्सीसोम की अधिकता होती है। ये ग्लाइऑक्सीसोम जो है इनके खुलने और बंद होने के लिए रासायनिक परिवर्तन के लिए उत्तरदायी माने जाते हैं। आगे चल के बात करेंगे। तो इनमें ग्लाइऑक्सीसोम्स अधिकता से पाए जाते हैं। रक्षक कोशिकाओं की भित्ति में सेल्यूलोज के सूक्ष्म तंतु अरीय विन्यासित होते हैं, ठीक है, माइक्रो फिब्रिल्स अरीय विन्यासित होते हैं, इन्हें मिसेली बोल सकते हो आप लोग, और ये भी रक्षक कोशिकाओं की गति में महत्वपूर्ण होते हैं। जब इन कोशिकाओं में जल प्रवेश करता है तो ये बाह्य स्पर्श रेखीय भित्ति फैलती है, ये अधिक प्रत्या, प्रत्यास्थ होती है इसलिए बाहर की तरफ फैलती है, और ये इस भित्ति को पहले ऐसे जुड़ा होता है फिर ऐसे कर देती है, तो रंध्र खुल जाता है। जब ये खिंचाव इधर होता है तो ये मिसेल भी इस भित्ति को पकड़कर खींचने का काम करते हैं और रंध्र खुल जाता है। जब जल की मात्रा में कमी आती है तो ये खिंचाव खत्म हो जाता है और ये भित्ति वापस जो है ऐसे सीधी हो जाती है, रंध्र बंद हो जाते हैं। तो मिसेल और असमान मोटाई की कोशिका भित्ति रंध्रीय गति में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। रक्षक कोशिकाओं को घेरने वाली कोशिकाएं मृदुतकी कोशिकाएं होती हैं जो अधिचर्म कोशिकाओं से भिन्न प्रकार की होती हैं, इन्हें सहायक कोशिकाएं कहा जाता है। सहायक कोशिकाएं और रक्षक कोशिकाएं मिलकर रंध्रीय उपकरण का निर्माण करती हैं। रंध्रों के खुलने और बंद होने के दौरान जल का आदान प्रदान रक्षक कोशिका और सहायक कोशिकाओं के बीच होता है। तो ये हमारे पास हो गई रंध्र की संरचना, बात पूरी हुई हमारे। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है, रंध्रीय वितरण के आधार पर आधार पर पादपों के प्रकार। देखिएगा दोस्तों, ये पत्ती एक पादप ऐसा है जिसमें रंध्र केवल निचली सतह पर है। एक पादप ऐसा है जिसकी ऊपरी सतह पर कुछ रंध्र और निचली सतह पर ज़्यादा रंध्र। एक पादप आपके पास ऐसा है जिसकी पत्ती की दोनों सतहों पर रंध्रों की मात्रा लगभग बराबर है, लगभग बराबर। एक पादप ऐसा है जिसकी केवल ऊपरी सतह पर रंध्र पाए जाते हैं और एक पादप ऐसा है जिसकी पत्ती पर रंध्र ही नहीं होते। ठीक है, तो ये पाँच प्रकार के पादप आपके पास उपस्थित है। सबसे पहली बात आती है हमारे पास, इसको बोलेंगे हाइपोस्टोमेटिक, हाइपोस्टोमेटिक लीफ। इसको बोलेंगे एम्फीस्टोमेटिक लीफ, एम्फीस्टोमेटिक लीफ, और इसको भी एम्फीस्टोमेटिक। इसके बाद ये हो गया आपके पास एपिस्टोमेटिक, ऊपर है इसलिए एपिस्टोमेटिक, और लास्ट एस्टोमेटिक, एस्टोमेटिक। बात पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। इस वाले प्रकार को हम लोगों ने नाम दिया एप्पल टाइप, एप्पल टाइप। देखिए एप्पल जो होती है उसकी पत्ती की निचली सतह पर रंध्र पाए जाते हैं, ऊपरी सतह पर रंध्र पूर्णतः अनुपस्थित होते हैं। ये आदर्श द्विबीजपत्री का रिप्रेजेंटेशन है। आदर्श द्विबीजपत्रियों में पत्ती की ऊपरी सतह पर रंध्र नहीं पाए जाते, निचली सतह पर रंध्र उपस्थित होते हैं। ऐसे पादपों को एप्पल टाइप, सेब प्रकार के पादप कहा जाता है। पत्तियों में रंध्र निचली सतह पे होते हैं, इसलिए पत्तियाँ हाइपोस्टोमेटिक कहलाती हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पे हमारे पास आता है दोनों सतहों पर पर असमान व्यवस्था, इसको हम पोटैटो टाइप बोलते हैं, आलू प्रकार, पोटैटो टाइप प्लांट। पत्तियाँ, सॉरी रंध्र पत्ती की दोनों सतहों पर उपस्थित है, परंतु ऊपरी सतह पर रंध्रों की संख्या निचली सतह की तुलना में कम है।
ऐसे पादप, ऐसी पत्तियां एम्फीस्टोमेटिक मतलब उभयरंध्री और पादप का प्रकार आलू प्रकार होता है। तीसरे नंबर पे आती है हमारे पास ये वाला पार्ट, ये जो प्रकार, पत्ती की दोनों सतहों पर रंध्र पाए जाते हैं। रंध्र पत्ती की, सॉरी इसको जई प्रकार बोलते हैं, खुलने के आधार पे जो तो जई प्रकार, पत्ती की दोनों सतहों पर रंध्र उपस्थित होते हैं और रंध्रों की संख्या दोनों सतहों पे लगभग समान होती है। तो दोनों सतहों पे होगा तो एम्फीस्टोमेटिक होगी, इसलिए दोनों के लिए कॉमन वर्ड है उभय रंध्री पत्तियां। इसके बाद अगला आता है एपिस्टोमेटिक। पत्तियां, पत्तियों की केवल ऊपरी सतह पे रंध्र पाए जाते हैं। यह व्यवस्था आपको जलीय पादपों में देखने को मिलेंगी जिनकी पत्तियां पानी की सतह पर तैरती हुई पाई जाती। निचली सतह जल के संपर्क में होने के कारण रंध्र धारण नहीं करती और ऊपरी सतह पर रंध्र उपस्थित होते हैं। ऐसी पत्तियों को एपिस्टोमेटिक बोला जाता है और पादपों का प्रकार है यहां पर जल lily, water lily type. Next देखिएगा, ऐसे पादप जो जल में पूरी तरह से डूबे हुए हैं उनकी पत्तियों पर रंध्र या तो अनुपस्थित होते हैं या निष्क्रिय होते हैं। ऐसे पादपों को हम एस्टोमेटिक और प्लांट का प्रकार है पोटेमोजिटोन टाइप, पोटेमोजिटोन टाइप प्रकार। तो ध्यान दीजिएगा, पत्तियों के वितरण के आधार पर पादप पांच प्रकार के होते हैं। यदि पत्तियां पत, केवल निचली सतह पर रंध्र धारण करें तो ऐसी पत्तियां अधोरंध्री कहलाती हैं। द्विबीजपत्री पादप इसके जो है प्रमुख उदाहरण होते हैं। इनको अपन आलू सॉरी सेब प्रकार के पादप कहते हैं। ऐसे पादपों की पत्तियां जो है आदर्श द्विबीजपत्री पादप की पत्तियां प्रदर्शित करती हैं, जल हानि निचली सतह से सर्वाधिक होती है। दूसरे नंबर पे आता है एम्फीस्टोमेटिक। ऐसे पादप आलू प्रकार के कहलाते हैं, पत्तियां उभयरंध्री होती हैं, दोनों सतहों पे रंध्र पाए जाते हैं, परंतु ऊपरी सतह पे रंध्रों की संख्या तुलनात्मक रूप से कम होती है। इन्हें आलू प्रकार में रखा जाता है और अधिकांश द्विबीजपत्री लगभग यही दशा प्रदर्शित करते हैं। वो वाली दशा तो रेस्ट्रिक्टेड होती है, मतलब बहुत ही कुछ में ही पाई जाती है, ये अधिकांश में उपस्थित होती है। फिर हमारे पास नेक्स्ट आता है जई प्रकार। जई एक बीजपत्री है, समद्विपार्श्विक पत्ती है। पत्ती की दोनों सतहों को सूर्य का प्रकाश लगभग समान मात्रा में मिलता है, इसलिए जल हानि दोनों तरफ से लगभग बराबर होती है और रंध्र दोनों तरफ बराबर होते हैं। ऐसी पत्तियों को भी उभयरंध्री कहते हैं, परंतु इसमें रंध्र दोनों सतहों पे लगभग बराबर होते हैं और जई प्रकार नाम दिया जाता है। ऐसे पादप जिनकी पत्तियां पानी की सतह पे तैरती हुई होती हैं, इसलिए उनमें रंध्र ऊपरी सतह पे पाए जाते हैं।
ऐसी पत्तियों को एपिस्टोमेटिक कहा जाता है। ये जल लिली प्रकार के पादप, इसमें एग्जाम्पल आपके कमल आ जाता है, लिली आ जाती है, विक्टोरिया रीजिया आ जाता है। ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं जो पानी की सतह पे तैरती हुई पत्तियां धारण करते हैं। और लास्ट है पोटामोजिटोन। पोटामोजिटोन जो होता है वो जल में डूबा हुआ होता है, निमग्न पादप होता है। निमग्न पादपों में रंध्र अनुपस्थित होते हैं, ऐसे पत्तियां अरंध्री पत्तियां कहलाती। तो दोस्तों एक बात पे ध्यान देना मेरा, रंध्र वास्तव में गैसीय आदान प्रदान के लिए होते हैं। वाष्पोत्सर्जन तो साइड प्रोसेस है, अपने आप हो जाता है। जैसे हम सांस लेते हैं, बाहर निकालते हैं, तो जब सांस बाहर आती है तो उसके साथ जल वाष्प बाहर निकलती है। इसका मतलब हम ये थोड़ी कहते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर जल संतुलन का काम नाक करती है। नाक से जल वाष्प निकल रही है साइड से, ठीक है, और भी कुछ निकल सकता है, कुछ चिकना चिकना सा, उसकी बात अलग नहीं कर रहा मैं, मैं नॉर्मल ब्रीथिंग की बात कर रहा हूं। उसमें सांस बाहर आती है तो वेपर निकलती है। आप शीशा सामने रख के सांस मार के देखो, शीशे पे भाप सी जम जाती है, सर्दियों में आसानी से दिखाई दे जाती है। ज्यादा जोर मत लगाना, नहीं और कुछ आ जाएगा। खैर, तो मैं ये कह रहा था, हमारे नासा छिद्र जो होते हैं ना, वो वाष्पोत्सर्जन थोड़ी करते हैं, हो जाता है यार। वैसे ही पादपों में रंध्र खुलते हैं तो गैसों का आदान प्रदान होने के लिए होता है, वाष्पोत्सर्जन साइड प्रोसेस है, हो जाता है। अब आप ये भी अच्छी तरह जानते हो कि वायु के अंदर, मतलब स्थलीय आवास में वायु स्वतंत्र रूप से मिल जाती है, जलीय आवास में तो घुलित ऑक्सीजन का लेन देन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का लेन देन होता है। कार्बन डाइऑक्साइड कार्बोनेट आयनों के रूप में ग्रहण की जाती है और घुलित ऑक्सीजन ग्रहण की जाती है सतह के द्वारा, इसलिए उनको रंध्र आवश्यक नहीं होते। इसलिए जल की संपर्क में रहने वाला भाग जो है वो रंध्र धारण नहीं करता। इसीलिए जल लिली में निचली सतह पर और पोटेमोजिटोन में किसी भी सतह पर रंध्र नहीं पाए जाते। कंप्लीट हो गया। तो ये था हमारे पास पादपों के प्रकार रंध्र वितरण के आधार पर। दोस्तों यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। अगला आपको ये पूछता है कि कौन से प्रकार की पत्ती की निचली सतह पर वैसलीन आलेपित करने पर इसकी उपापचयी क्रियाएं डिस्टर्ब हो जाएंगी, तो इस पे हो जाएगी। निचली सतह पे आपने वैसलीन लगा दी तो क्या होगा, गैसों का आदान प्रदान रुक जाएगा और उपापचयी क्रियाएं बाधित हो जाएंगी। हाइपोस्टोमेटिक मतलब एप्पल प्रकार में। आलू में भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ऊपरी सतह पे भी रंध्र है तो गैसों का आदान प्रदान जारी रहेगा, पर इसमें तो पूरी तरह से बंद हो गया ना, तो उपापचयी क्रियाएं डिस्टर्ब हो जाएगी।
ठीक है, इस वाली पत्ती की ऊपरी सतह पे वैसलीन लगा दोगे तो उपापचयी क्रियाएं डिस्टर्ब हो जाएंगी। तो कमल, लिली, इनकी ऊपरी सतह पे वैसलीन आलेपित करने पर उपापचयी क्रियाएं बाधित हो जाती हैं और इनकी निचली पर बस इनकी दोनों सतहों पे लगाओगे तो ही डिस्टर्ब होगा, नहीं तो नहीं होगा। और इसकी दोनों सतहों पे वैसलीन लगाने पर क्या होगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पड़ेगा, कैसे नहीं पड़ेगा? क्योंकि सामान्य सतह के द्वारा गैसों का और आयनों का लेन देन होता है। आपने वैसलीन आलेपित कर दी तो क्या हो जाएगा? गैसों का और आयनों का लेन देन रुक जाएगा, पूरी तरह से डिस्टर्ब हो जाएगी। तो आप ये मत कह देना कहीं कि एस्टोमेटिक लीफ में दोनों सतहों पे वैसलीन आलेपित करने पर कोई प्रभाव नहीं होगा। होगा, क्यों? क्योंकि उसमें सामान्य सतह से गैसों का आदान प्रदान प्लस क्या होता है, आयनों का अंतर्ग्रहण होता है। कंप्लीट हो गया। यहां पे तो गैसों का ही प्रभावित हुआ, वहां पर तो सभी कुछ प्रभावित हो जाएगा। यह था दोस्तों हमारे पास पादप के प्रकार। अब रंध्रों के खुलने और बंद होने के आधार पर पादपों के प्रकार और उसके बाद सहायक कोशिकाओं के आधार पे कुछ बातें हमें करनी है। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट टर्न पे। Have a nice day, thank you.